हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीषा आपका स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर डेली फ़ूड किचन पर। आज मैंने बनाया spicy mutton curry. इसके लिए मैंने लिया है तीन बड़े टमाटर, चार बड़ी प्याज, एक छोटा टुकड़ा अदरक का और एक पूरी गांठ लहसुन की, इसको छील लें। यहाँ पे मैंने लिए हैं आठ लाल मिर्च सूखी हुई, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, दो बड़ी इलायची, दस काली मिर्च, पाँच लौंग, तीन तेज़पत्ता और एक छोटी कटोरी दही। मसालों को यहाँ पे मैंने मोटा मोटा कूट लिया है। मसाले को कूट कर अलग कटोरी में निकाल लें। ग्राइंडर जार में डालेंगे सूखी लाल मिर्च, लहसुन, अदरक और प्याज कटा हुआ, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर इसको पीस लें। मसाला हमारा पिस चुका है। अब बर्तन में डालेंगे तीन बड़े चम्मच तेल सब्ज़ी बनाने के लिए। यहाँ मैंने लिया है सरसों का तेल, इसको गरम कर लें। तेल गर्म होने पर डालेंगे तेज़पत्ते, कुटे हुए मसाले। अब डालेंगे प्याज का पिसा हुआ मसाला, इसको अच्छी तरह भून लें। अब डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इसको भी मिक्स कर लें। प्याज हमारी भुन चुकी हैं। अब इसमें डालेंगे दही, इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लें और अच्छी तरह मसाले के साथ भून लें। दही हमारी भुन चुकी है। अब इसमें डालेंगे टमाटर पिसे हुए, इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लें। मसाले को अच्छी तरह भून लें। मसाला हमारा अच्छी तरह भुन चुका है। मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें डालेंगे मटन। मटन मैंने यहाँ पे वन के जी लिया है। इसको मसाले के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब मटन को अच्छी तरह भूनेंगे। मटन को बीच में भूनते रहें और मसाले जैसे जले नहीं हमारा। मटन हमारा अच्छी तरह भुन चुका है। मसाले ने भी तेल छोड़ दिया है। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार।
इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब इसमें डालेंगे पानी ग्रेवी बनाने के लिए। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें मटन को पानी के साथ। अब कुकर का ढक्कन लगाकर चार पाँच सीटी लगा लें या मटन के गलने तक इसे पका लें। मटन हमारा पक चुका है। अब कुकर का ढक्कन खोलें। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया, इसको मिक्स कर लें। अब इसमें डालें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लें। हमारी mutton curry बनकर तैयार है। आप भी ज़रूर बनाएं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएं।